नमस्कार मैं हूँ अन्पमनूप आप देख रहे हैं दख़बरदानियों मद्ध प्रदेश की संस्खार धाने जबलपुर में जेवन दायनी मात नर्वदा की गोद में गवारी घाट में पिछले 24 फरवरी से मा नर्वदा गोब कुम्ब का धार्मिक अनुष्ठान अनबरत चल रहा था और 3 मार्च को भक्ती के इस संत समागम का समापन होने वाला है इस अफसर पर भक्ती में हुए भक्तों का अधभुद जवाबड़ा नर्वदा के तट पर देखा गया और आयुजित मेले में कहीं पर लोग अपनी दैने कुप्यों की बस्तुए खरीद रहे थे तो कहीं फोट इस्टाल पर अपने मन पसंद चीजों को खा रहे थे वही जगह जगह पर बिभिन अखाडों के माध्यम से चल रहे भंडारे और प्रवचनों ने मानव मन को भक्ती से सराबोर कर दिया था और इस तरह से भक्ती आस्था और संतों का ये समागम दुनिया भर्गो अधुसान्ती और आध्यात्म का संदेश दे गया यहाँ पर बज रहे चारोतरा भक्ती मैं संगीत से मनुष के मनमंदि में श्वय में ही इश्वर के अप्तरित रोप कर दर्शन हो जाते थे और इसके साथ ही साथ जगह जगह पर चल रहे भंडारे आरती और प्रसाद बितरन के क्रियाएं मानव मन को अनायाश ही इश्वर के पास ले जाने को आतुर थे इसके साथ ही साथ देश और प्रदेश के कई बड़े कलाकारों ने इस भक्ती मैं समागम में अपने उपस्थित दर्ज करा कर की इस सुंदर आयोजन को और भी सुंदर और मनोहारी बना दिया मानरवदा की गोद में ग typically गोड में आयोजित इस संत समागम में हजारों संतों ने अपने उपस्थित दर्ज कराई हजारों भक्तों ने गंगा, कावेरी, यमुना की तरह ही मध्यप्रेश की जीवन दाइनी मात नर्वदा की गोद में डुबकी लगा करके अपने जीवन के पुनफल को प्राप्त करने की चेश ठाकी तीन मार्च को आयोजन की समाप्ती पर रात्र में कहलास खेर के दौरा भक्ति में संगेत की प्रस्थुती उनके बैंड कहलासा के साथ दी जाएगे अगर अब तक आप इस भक्ति में संत समागम में नहीं पहुचे हैं तो जाएए और मनुरंजित हुए आनंदित हुए भक्ति में हुए शंतों के साथ आस्था के इस महाकुंभ में मानर्वदा गोकुंभ में अधिक जानकारी के लिए बने रहिए दखवरदार न्यूज के साथ देखते रहिए दखवरदार न्यूज नमस्कार धन्नबाद तो जानकार न्यूज दानकार न्युज वरतन साथ देखते रहिए दिता साथ देखते रहिए ग्र्षवरदार न्यूज दित्वाद कर दो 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 कर कि अगर अगर आप यह वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो फेस्बुक पेज को लाइक करें धन्यवाद